तो गाइस इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं डॉम के बारे में तो डॉम होता क्या है तो बेसिकली आपके जितने भी HTML element होते हैं उसको जावा स्क्रिप्ट से कैसे manipulate किया जाए कैसे control करके change किया जाए डिलीट किया यह सब operations जो होते हैं वह डॉम के जरीए किये जाते हैं तो यहां मैंने definition में लिख रखता है तो जब भी आपका page यहां पे load होता है तो आपका जो browser क्या करता है एक DOM बनाता है यानि document object model बनाता है उस page के लिए ठीक है और उसके बाद आप क्या कर पाते हैं JavaScript की मदद से आप लोग document यानि elements को get कर सकते हैं change कर सकते हैं add कर सकते हैं और delete कर सकते हैं ठीक है इतने सारी operations आप DOM के जरीए कर सकते हैं तो DOM के जरीए और क्या क्या कर सकते हैं सारी चीजों को मैंने यहां पर list कर रखा है तो सबसे पहले अगर आपको estimate element को change करना है तो वह आप कर सकते हैं attributes को change करना है तो वो कर सकते हैं अगर आप कुछ styling change करना है तो वो कर सकते हैं अगर element को remove करना है तो वो कर सकते हैं ऐसे इतने सारे चीज़े कर सकते हैं जैसे कोई event होगा है जैसे किसी button पर click कराने के बाद क्या करवाना है यह सारा चीज़ आप dom के जरीए कर सकते हैं अब सोड़ा सा nodes के बारे में समझ लेते कि dom nodes होते क्या हैं तो यहां पर मैंने कुछ estimates की structures लिख रखे हैं और इस structure की खास बात है कि हर चीज़ यहां पर आपका node ही होगा तो node क्या है मैं एक बार आपको समझा देता हूँ तो यहां पर देखो यह जो Estimile का element है यह आपका node है उसके बाद यह जो Estimile का comment है वह आपका node है उसके बाद यह जो text है वह आपका node है और यहां पर spacing जो है वो भी एक तरीकह का नोड से तो काफ़ी सारे चीजे हैं जो कि नोड के अंदर आते हैं तो मैंने यहां सब कुछ लिख रखा कि इंटार डॉक्यमेंट इस नोड तो पूरा डॉक्यमेंट क्या है नोड है उसके बाद every estimate is a element नोड तो यहां पे जो element के अंदर जो text लिखे हुए ना यह सब यह आपका हो गया text node उसके बाद होता है comment node तो comment node मैंने आपको बताया तो यहां पे जो भी आप comment लिखोगे वो आपका एक तरीके से node में count होगा तो अब एक चीज हम लोग यहां पे relationship देख लेते हैं कि कैसे हम लोग का जो tree का structure होता है estimel में वो काम करता है और कौन से parent होते हैं कैसे children's काम करते हैं कैसे siblings काम करते हैं सब कुछ हम लोग एक वीडियो में समझ लेते हैं उसके बाद आपका जो nodes का जो topic होगा आपको इतने अच्छे से समझ माया जाएगा कि आप भूलोगे नहीं जो भी आपका dom element होते हैं वो सारा आपका tree like structure में होते हैं जैसे कि यहां पे आप लोग देखो कि यह एकदम tree like structure है तो यहां पे देखो तो अगर आपसे पूछा जाए कि body का parent कौन हो तो body का parent कौन है उसके उपर वाले जितनी भी elements होंगे वो आपका क्या होगा body का parent तो यहां पे body का parent है आपका stml उसके बाद उसी तरीके से अगर मैं आपको code में दिखाऊऊ तो body यहां पे है तो इसका just उपर कौन सा element है यह है आपका estimate element ठीक है तो यह आपका parent है उसी तरीके से पूछा जाए कि body का children's बताओ तो children's nodes कौन कौन से होंगे तो children's nodes होंगे आपका header हो गया main हो गया और आपका footer हो गया तो जितने भी elements nodes दिख रहे हैं आपको यह 3 दिख रहे हैं जो कि आपका children's nodes है ठीक है तो यहां भी आप example में देखो कि आपका यहां body के अंदर कौन कौन से tag है यह tag है यह tag है और यह tag है ठीक है तो यह जो तीनों दिख रहे हैं वो आपके कौन से children's nodes हो गया अब देखते हैं कि sibling nodes क्या होता है जो कि भाई बहन आप बोल सकते हो तो main का यहां पे भाई बहन कौन है तो main का भाई मालीजे आप header बोल दीजे क्योंकि same यह label पर देखे इसका जो labeling है वो एकदम same है उसी तरीके से main का बहन यहां पे आप footer को बोल सकते हो ठीक है यहां पे आप आपको दिख रहा होगा जैसे header के just same label पर क्या है main है उसी तरीके से footer है तो यह आपका एक तरीके स siblings आप इसे बोल सकते हैं तो अगर आप JavaScript में इसको access करना चाहोंगे main का sibling तो यह होगा ठीक है अब एक example देख लेते हैं कि अगर आपको h1 का element है उसको select करना है तो सबसे पहले आप क्या के select करोगे इस body element को select करोगे फिर उसके children को select करोगे तो children में आप जो second element है यानि की main है उसको select करोगे और उसके बाद आप जाओगे h1 को select करके उसके text को अगर select करना चाहोगे तो कर लोगे ठीक है तो इस तरीके से आपको traverse करना है और अगर आपको बोला जाए कि ul tag को यहाँ पे करना है तो आप पहले इधर जाओगे फिर इधर जाओगे और फिर navigation से होते कैसे access किया जाता है ताकि आपको सब कुछ better समझ में अब आ जाए अब हम लोग यहाँ पर देखने वाले हैं कि कैसे हम लोग notes है उसको access कर सकते हैं तो इसके लिए मैं फटा फट से script tag बनाता हूं और इसके अंदर मुझे select करना है मा लिजे body को ठीक है तो अगर मैं यहाँ पर लिखो पहले मैं console.log लिख लेता हूं console.log और यहाँ पर लिखा हूं document.body ठीक है तो इस तरीके से मैं क्या हो जाए body access हो जाएगा अगर मैं जाओ open with live server से खोलूं तो यहाँ पर देखो console.log के अं element यानि पूरा HTML का code यहाँ पर body वाला select होके आ गया है ठीक है और अगर मुझे यहाँ पर इसके parent node जाए जैसे body का parent node क्या है आपका HTML जैसा कि मैंने बताया था यह HTML है body का parent node इसे अगर access करना है तो मैं लिखूंगा parent node ठीक है तो parent node जैसे ही मैं लिखूंगा आप देखो यहा गया है HTML आगया ना इसका parent node अब देखते हैं body के children क्या है तो यहाँ पर मैं लिखूंगा children nodes body के जैसे मैंने children को select किया तो यहाँ पर क्या क्या है text आया comments आया फिर text आया तो यह क्यों आ रहा है तो अगर मैं इसको खोलूं तो यहाँ पर अगर आप structure देखो तब side by side comparison देखो तो जो array है उसके first element क्या है text है तो यहाँ पर देखो यह जो चीज है आपका text आ गया उसके बाद यह comment आ गया उसके बाद यह spacing देख रहे हैं और फिर से आपका एक node आ गया उसके बाद यह header header आपका फिर आया इसके बाद इसके बीच का spacing वह भी एक text आ गया ठीक है तो इस तरीके से spacing और जो भी comments है वो भी एक तरीके से notes के रूप में आ रहे हैं जो कि काफी बेकार बात है अगर आप इस तरीके से child note का use करके access करने लगे होगे न elements को तो आपको कोई भी element खोजने में काफी दिक्कत आएगे तो इसका एक better solution है जो कि मैं थोड़ी देर बात बताऊंगा अभी मैं और भी चीज़े इसके बारे में discuss कर लेता है तो अगर आपको first child चाहिए तो कैसे access करोगे तो उसके लिए आप लिखोगे तो मैं उपर वाला पहले जो था उसको लिख देता हूं parent node और इन दोनों को कमेंट करते हैं और वापस से मैं इसको लिख देता हूं इस बारे में जो बाड़ी के अंदर जाके उसका first child node निकालना है तो मैं लिखो हूं first child ठीक है तो देखिए first child आगा है न टेक्स्ट जो कि इसमें काफी सारे अंदर में बहुत सारे आपको properties मिलती है तो एक चीज़ अगर आप मैं चाहूं तो यहां पर मैं last भी कर सकता हूं last ठीक है तो last में कौन है script tag है तो देखिए last में यही tag है न बाड़ी के अंदर तो यह आ गया तो अगर मुझे header को access करना है तो मैं कैसे करूंगा तो यहां पर मैं जाओंगा लिखूंगा child nodes और यहां पर आप देखो header का कौन सा है third है ना तो मैं यहां पर simple third लिखूंगा त अब मुझे ul tag access करना है तो कैसे करूं इसमें जाओं dot लगाओं और वापस से मैं लिखूं child nodes ठीक है तो यहां पर तीन nodes आ गया तो मुझे आप करना access nav को तो nav को access करने के लिए मैं one लिख देता हूं ठीक है nav हो गया अब मुझे करना है ul को तो ul करने के लिए मैं simple वही लिख करना पड़ेगा ठीक है तो आपने देखा मुझे एक ul को select करने के लिए कितना लंबा लिखना पड़े इतना लंबा लिखने से तो इतना ही दिमाग खराब होगा इसलिए child nodes का जो approach है वो एकदम ही बेकार है इससे क्या अच्छा approach है वो मैं आपको धीरे धीरे बताऊंगा ताकि आपको अच्छे से समझ में आए ठीक है इस पिछले examples में दिक्कत किया था कि आपको nodes को access करना पड़ा था ठीक है तो node को access करने के वज़े से दिक्कत क्या आ रही थी कि आपका text और comment भी आ जा रहा था इस वज़े से आपको जो भी यहाँ पर syntax लिखना पड़ा था ज ठीक है तो वह कौन सा तरीका है तो वह simple आप लोग directly जो भी elements node है जैसे हैडर हो गया में हो गया उसे directly आप लोग gain कर सकते हैं ठीक है तो मैं यहाँ पर आपको side by side लिखके दिखाता हूं तब आपको समझ में आ जागा ठीक है तो यह line of code को copy करते हैं और नीचे लाके यहाँ पर simple लिखेंगे children तो children क्या करता है आपका basically जो भी element node है उसको भी access करता है यहाँ पर text और जो comment है वो यहाँ पर नहीं है ठीक है तो इस तरीके से आपको easily होगा तो अगर मुझे access करना है यहाँ पर header क्या nap तो मैं simple यहाँ पर लिखूंगा header मैं तलब कौन सा first element है तो अब देखे header access हो गया और उसका first element क्या है nap तो इसके लिखें first element child उसके बाद यहाँ पर first element child तो मैं रहे यहाँ पर देखे यूल हो गया है यूल हो सॉरी first element child होगा तो यहाँ पर आ गया यूल टैक है तो देखें कितना असानी से मैंने यूल टैक को access कर लिया यहाँ पर मुझे देखना पड़ा था कि कौन सा numbering पर कौन सा चीज सेव है तो यहाँ पर वैसा दिक्कत नहीं आए ठीक है तो यहाँ पर ऐसा भी कर सकते है और अगर आप चाहते है तिक मुझे last child चाहिए last element child तो यहाँ पर लिखो तो आपको last आ ज चाहिए तो उसके लिए पहले तो मैं main को select करूंगा ठीक है तो पहले main को select कर लेते हैं तो मैं लिखूंगा children और children में यह कितने number पर है एक दो ठीक है तो यहाँ पर मैं simple one लिखूंगा तो यहाँ पर main आ गया अब मुझे चाहिए header header select करना इसके जरीए इसका sibling तो मैं simple element sibling तो यहाँ पर footer आ गया तो next वाला कौन होगा जैसे कि यह पर्स्ट है तो उसके बाद next यह होगा तो previous आपका कौन सा होगा यह ठीक है तो यहाँ अगर मैं previous करूं previous पूरा होगा तो यहाँ पर देखिए header आ गया हमारा ठीक है तो इस तरीके से हम लोग access कर सकते हैं लेकिन इस approach में भी दिक्कत है कि आपको directly यह element नहीं मिल रहा है मालीजे मुझे main निकालना पढ़ रहा तो मुझे कितना लंबा traverse करके जाना पढ़ रहा है ठीक है तो इसका भी एक solution है जो कि आप लोग directly element selectors का use कर सकते हो ठीक है तो मैंने notes में सब कुछ अच्छे से लिख रखता है तो आप जाके ज़रूर से पढ़ लेना ठीक है तो यहाँ पर देखो एक मिलता है get element by id जो कि आप लोग directly id से elements को select कर सकते हो ठीक है तो इसको मैं खतम करता हूँ और यहाँ पर मैं लिखता हूँ how to access element using id ठीक है तो id से अगर आपको select करना है तो आप simple इसी चीज़ पर id देना हूँ है जैसे मुझे header select करना है ठीक है तो इसका मैं id देता हूँ id और इसको लिखते हैं this is nav लिखते है ठीक है इसको id मैंने दे दिया nav तो अगर इसको select करना है तो कैसे करेंगे simple इहां लिखेंगे console.log इसके अंदर print कराना इसलिए और लिखेंगे document.get element by id और यहाँ पे जो id string है वो pass कर देंगे तो id string कौन सा है nav तो जैसे ही मैंने यहाँ पास करूँगा तो आप देखना nav यहाँ पे आ जाएगा देखो यहाँ पे आ गया ना header nav और इसके अंदर के सारे elements भी देख रहे हैं ठीक है तो अगर मैं चाहूँ कि मुझे अब class name से access करना है ठीक है तो मैं क्या करता हो यहाँ लिखता हłbym class और यहाँ पे मैं common नाम ले देता हूँ common चीक है तो इस common को मैं footer में भी डाल देता हूँ और nav में भी डाल देता हु ठीक है तो अब मुझे इस class से access करना है elements को get elements by class name और यहाँ पर मैं simple class pass करूँगा कौन सा है common common जैसे pass किया तो यहाँ पर देखिए nav आ गया तो यहाँ पर देखिए total sub elements नहीं आया देखिए यहाँ पर एक ही आया जो first वाला होगा वही आपका यह return करेगा ठीक है उसके बाद आप लोग directly name से भी element को find कर सकते हैं तो अगर मैं किसी चीज़ पर name लगाता हूँ जैसे यहाँ पर एक name attribute बनाते है पल और मैं चाहता हूँ कि name से element आए तो लिखाँ get element by name तो name मैंने कहा था sample तो अब देखिए आ जाना चाहिए देखिए आए गया ना लेकिन जो यह get element by name है वो आपका एक object return कर रहा है ठीक है object यहाँ पर return कर रहा है जो कि first place पे आपका h1 है तो अगर मैं इस name को मतलब दो बार repeat कर दूँ ठीक है तो यहाँ पर देखिए दो elements आ गया तो मुझे क्या करना first element चाहिए तो मैं simple क्या करूँगा यहाँ पर यह डालूँगा और one लिखूँगा तो यह first नहीं second था यह first है ठीक है तो इस तरीके से first h1 आ गया ठीक है तो element हम लोग ऐसे name के थुरू भी get कर सकते हैं उसके बाद एक tag name tag name directly जैसे footer से करना है main से खोजना है तो वो भी कर सकते हैं तो मैं simple यहाँ पर इन दोनों को comment कर देता हूँ और यहाँ पर लिखते हैं console.log document.get element by tag name element by tag name ठीक है और tag name में आपको pass करना पड़ता है क्या अगर मैं h1 लिखू direct h1 तो देखिए h1 आना चाहिए यहाँ पर तो h1 is not defined आ रहा है तो मैं क्या करता हूँ इसको string में pass करता हूँ h1 तो देखिए यहाँ पर दो h1 आ गए ठीक है क्योंकि यहाँ पर दो h1 थे अगर मैं यहाँ पर footer लिख देता हूँ footer तो एक footer आ गया ठीक है और यहाँ पर देखिए class भी लगा हूँ है dot common वो भी दिख रहा है ठीक है तो इस तरीके से आप लोग tag name के थुरू भी यहाँ पर element को access कर सकते हैं ठीक है अब देखते हैं हम लोग query selector query selector तो query selector को आप as a search मान सकते हैं जैसे कि आप लोग Google पर कुछ search करते हैं और उसके according यहाँ पर उस आपको return होके आता है यानि कुछ भी search return होके आता है तो उसी तरीके से query selector भी काम करता है तो अगर मैं लिखू console.log और query selector में सब कुछ support है जैसे कि यहाँ पर element को Id से select करने के लिए I get element by id का use करेंते elements को class there secret करने के लिए It element by class name का use करेंते तो ऑन इस तरीके से हम लोग कर रहे थे लेकिन query selector को एक ही चीज़ह में directly select कर सकते हैं ठीक है तो वो कैसे करते हैं हम लोग सीखते हैं ठीक है तो लिखते हैं document.query select ठीक है तो अगर मुझे यहाँ पर id को access करना यह nav तो यहाँ पर मुझे id का symbol पास करना होगा है और nav लिखना होगा ठीक है तो अब देखें यहाँ पर nav आ गया और उसी तरीके से अगर मुझे यहाँ पे select करना है class को तो मैं लिखूंगा dot common तो यहाँ पे dot जेना दरूरी है तभी आपका यह जो class है वो select होगा देखिए यहाँ पे select हो रहा है ठीक है और उसी तरीके से अगर मुझे tag name से select करना है तो वो भी किया जा सकता है तो tag name मैं pass करता हूँ footer तो देखिए यहाँ पे footer भी आ ठीक है तो directly इन तीन तरीकों से आप लोग सब कुछ कर पा रहे है लेकिए यहाँ पे अलग अलग यहाँ पे functions थे लेकिन इसमें क्या है कि आपका एक ही function से सब कुछ हो जा रहा है ठीक है और उसी तरीके से अगर name से करना है तो कर पाएं क्या पता नहीं name से होता है कि नहीं अभी फिलाल मैंने आपको तीन तरीके दिखा दिये वो उसमें तो काम कर रहा है एक मिलता है आपका query selector all वो क्या करता है आपके आपको multiple result लाके देखता है तो मैं लिखोंगा console.log document.query selector all तो all मैं अगर मैं लिखों.common तो यह क्या करेगा मुझे जहां जहां भी common use हुआ आज ए class name वो सब elements हमको लाके देदेगा एक node list में ठीक है तो यह जो node list है यह आपका एक object है तो अगर आपको इसको array के method इसमें यूज करना है तो इसको आपको पहले array में convert करना होगा तो यहाँ पे for loop चला सकते हैं क्योंकि यह आपका एक object रिटन कर रहा है ठीक है तो object के लिए हम लोग for of loop का use कर सकते हैं तो मैं यहाँ पे लिखता हूँ let common of common element ठीक है और simple यहाँ पे log कर लेता है log common ठीक है तो यहाँ पे देखे सब कुछ आ गया है ठीक है तो अगर आप चाहते हो कि मुझे array के methods यूज करना है तो आपको क्या करना हो यह जो object रहा है न उसको array में convert करना होगा ठीक है तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे convert करता हूँ लिखते हूँ const converted common elements ठीक है यहाँ पे लिखेंगे array रॉम ठीक है array from common element ठीक है तो यह हो गया आपका convert अब मैं चाहूँ तो इस पे मैं array के functions यूज कर सकता हूँ तो लिखूंगा converted common element और यहाँ पे मैं find कर सकता हूँ find का method लगा सकता हूँ filter का लगा सकता हूँ तो जो मन करें आप वो लगा सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से हम लोग conversion करते हैं object to array में ठीक है तो यह आपको समझ में आ गया होगा तो query selector के मदद से क्या कर सकते हैं आप लोग multiple element को एक बार में select कर सकते हैं और query selector की एक और खास बात मैं बता देता हूँ जो कि आपको नहीं पता होगी तो मैं वो आपको करके दिखाता हूँ तो यहाँ पे देखो जैसे कि यह list है ठीक है तो यहाँ पे जैसे CSS में आप लोग लिखते हो ना कि मुझे इसका first element चाहिए ul का first element तो वैसा कुछ आप लोग कर सकते हो ठीक है तो मैं क्या करता हूँ पहले ul को find करता हूँ और ul के अंदर जो list है उसमें first element निकालता हूँ ठीक है तो उसके लिए मैं simple लिखूंगा ul tag में आगे उसके बाद इससे छोटा element में आगे और यहाँ पे list और first child ठीक है अब देखते हैं console log में क्या आ रहा है तो इसको log करना पड़ेगा ना console.log तो यहाँ पे देखो list1 में आ रहा है ठीक है और list1 के अंदर अगर मैं देखो कि इसके अंदर क्या है value तो लिखूंगा inner नहीं आ रहा ना क्योंकि यह first query return कर रहा है तो last more dashboard था जैसे कि आप देखो यहाँ पे dashboard तो वह आ गया तो basically जो CSS के अंदर आप लोग queries लिख सकते हैं यहाँ पे आप लोग exact वैसा ही pass कर सकते हैं ठीक है तो इससे आपको वह समझ में आ गया होगा तो अब हम लोग देखते है कि attributes हम लोग कैसे values उसका निकाल सकते है ठी एक attribute क्या है ID तो ID के अंदर जो nav है उसका value मुझे चाहिए ठीक है तो वह कैसे निकलेगा तो simple मैं select कर लोगा element तो लिखेंगा const attribute value और यहाँ पे मैं लिखोंगा document.getElementById और यहाँ पे pass करूँगा nav ठीक है तो nav आप देखो यहाँ पे था तो यहाँ पे मैं simple इसका id चाहता हूँ तो यहाँ पे मैं chaining कर दूँगा लिखोंगा get attribute और attribute में मैं pass करूँगा id ठीक है तो id के अंदर क्या save था आपका nav तो देखें यहाँ पे nav return होना चाहिए तो इसको console.log कर लेते हैं console.log attribute यहाँ पे देखें nav आ रहा है तो उसी तरीके से एक मैं और attribute इस पे लगाता हूँ यहाँ पे मैं लिखता हूँ style और style में मैं store कर देता हूँ background color red ठीक है यह मैंने store किया और यहाँ पे मैं लिखूंगा style तो देखें यहाँ पे आ गया ना इसका value इसके अंदर जो भी store था वो आ गया तो इस तरीके से हम लोग values निकाल सकते हैं attribute के अंदर से अब देख लिखाता हूँ तो simple इसी को मैं use करता हूँ और यहाँ पे मैं करता हूँ set तो set attribute और set attribute में मैं लिखूंगा string का नाम लिखना होगा पहले और उसके बाद value तो यहाँ पे मैं set करूंगा data dash random ठीक है और यहाँ पे value में 5 pass कर दूँगा ठीक है तो इसमें एक random value वाला attribute जाके save हो गया होगा तो इसको check करने के लिए simple इसके मैं इसको थोड़ा इदर कर दिता हूँ developers tool को और simple इसको इसको इस पे click करता हूँ ठीक है तो यहाँ पे आप देखो HTML का जिस structure है उसमें एक attribute यहाँ पे add होगा देखे random data करके ठीक है इस तरीके से और इसमें से एक चीज में औ और बता देता हूँ कि अगर आपको इसको remove भी करना है तो उसी तरह किसे आप कर सकते हो यहाँ पर simple इसको यहाँ पर लिख दो तो यहाँ पर remove नहीं होगा ठीक है और एक चीज मैं बता जाता हूँ कि attribute के मदद से आपको data directly निकालना है तो यहाँ पर data निकालने के लिए कि इतनी मेहनत लगी तो इसके लिए मैं क्या करूँगा simple लिखूँगा document.get element by id और यहाँ पर मैं nav को पहले select कर लेता हूँ और इसमें जो data set है उसको access करेंगे तो data set access करने से क्या होगा यहाँ पर आपको एक object में मिल रहा है values तो जितनी भी अगर आप यहाँ पर बनाते हो जैसे कि मैं जाता हूँ और यहाँ पर 5-6 बना दिता हूँ तो id था ना id के उपर मैं एक और बना दिता हूँ data new new में मैं store कर दिता हूँ coding ठीक है और आप देखते हैं क्या आएगा तो यहाँ पर देकी दोवार है तो इसको access करना अगर मुझे random को तो मैं यहाँ लिखूंगा random ठीक है तो आप देखी 5 आ गया और अगर मुझे access करना है new को तो इसको access ऐसे किया जाएगा ठीक है देखे ऐसे हो गया और एक चीज़ मैं बता देता हूँ कि जब भी आप अपना खुद का यहाँ पर attribute बनाओ तो आपको लिखना है data-new ठीक है तो यह ऐसा इसलिए करना है क्योंकि future में अगर javascript में कुछ भी changes आता है अगर मालेज़ आपने new keyword का बना दिया तो future में javascript में भी अगर new नाम का कुछ आ गया तो आपका code break हो जाएगा इस वज़े से आपको कुछ ऐसा syntax follow करना है जो कि javascript के documentation में भी लिखा हुआ कि आपको data-new करके attributes को बनाना है ठीक है तो guys हम लोग यहां पर operations देखेंगे जो कि हम लोग node की उपर perform कर सकते हैं अगर हमने कुछ नय element create करना है तो हम लोग use कर सकते function create element का जहां पर हम लोग div लिखेंगे तो यहां पर div create होगा और जहां भी चाहें हम उसे attach कर सकते है append method का use करके prepare यह सब की जरीय हम लोग कर सकते हैं उस आपका existing जो भी element उसको हटा के उससे replace कर देता है ठीक है और यह सब चीजों के बारे में भी हम लोग इस section में पढ़ेंगे ठीक है तो सबसे पहले देख लेते हैं कि हम लोग elements को कैसे create कर सकते हैं कैसे ठीक है तो create करने के लिए मैं क्या करता हूँ यहां पर सबसे पहले element ठीक है और यहां पर simple मैं लिख देऊंगा h1 ठीक है तो अभी फिलाल इसको console log करते हैं और देखते हैं क्या आरा heading में तो यहां पर देखते हैं f12 दबाके तो यहां पर देखे h1 का create हो गया तो अब मैं क्या करूंगा इसके अंदर कुछ text add करूंगा ठीक है तो उसके node बना लेता हूं ठीक है लिखता हूं text और यहां पर लिखेंगे document.textnode और text में लिखेंगे hi guys लिख देते हैं ठीक है और इस text को क्या करेंगे इसके अंदर डालेंगे तो मैं simple लिखूंगा heading.append और append में मैं simple इस text को pass कर दूंगा तो जैसे यहां मैंने pass किया तो क्या हुआ यह जो text है इसके अंदर में आ गया ठीक है और अगर मैं prepend भी करता तो same ही काम करता प्रीपेंड देखिए ए प्रीपेंड में काम नहीं कर रहा है क्या प्रीपेंड है प्रीपेंड में भी same ही काम करेगा और append में भी same काम करेगा तो आप बोलोगे दो function क्यों बना गया है अ पता नहीं चल पा रहा है तो अगर मैं यहां पर करूँ एक और बना लेते हैं text2 ठीक है और इस पहले वाले को लिखता हूं I am base ठीक है और मैं यहां पर भी फिलाल append करता हूं तो यह base में है और text2 1 है जो इसको मैं append करता हूं तो append करने से होता क्या है कि जो पहला element जो यह element ह उसके बाद यह जाके attach हो यह नीचे में होगा और अगर मैं इसको prepend कर दूँगा तो यह जो है यह उपर रहेगा देखिएगा ठीक है तो अगर मैं इसको prepend कर देता हूं prepend ठीक है तो यहां पे देखिए यह उपर में है ठीक है तो यह prepend मतलब आपका starting से होगा और आपका append मतलब नीचे से होगा ठीक है ये चीज आपको ध्यान रखनी है यहाँ पर ये दो चीजे मैंने आपको समझा दी अब समझते हैं before और after क्या होता है ठीक है तो before और after को समझने से पहले मैं क्या चाहता हूँ कि ये जो h1 का tag है वो मैं append कर दूँ इसके नीचे जैसे ये footer text है ना उसके नीचे append कर दूँ तो उसके लिए मैं यहाँ पर लिखूंगा फैल footer को select करना हूँ लिखेंगा document.getelement by tag tag से select कर लेते हैं tag और tag name में लिखेंगे footer और footer को select करके इसमें append करते हैं तो यहाँ पर issue आ रहा है क्योंकि ये आपका list दे रहा है तो मैं 0 लगाता हूँ ताकि first मिल जाए और यहाँ पर simple append कर देंगे इसको heading को ठीक है तो यहाँ पर देखें आ गया तो अभी अगर मैं इसको inspect करूँ यहाँ पर तो आप अभी देखना यह नीचे में होगा यह footer है और यहाँ पर footer है और heading यहाँ पर देखें क्या हो रहा है append हो रहा है इस जगह पर ठीक है तो इस तरीके से कुछ work करता है आपका append तो अगर मान लिजे इस element को मुझे footer के बाहर करना होगा अगर अभी फिलाल आप देखो यह footer के अंदर ही है तो यह जो दो element है ना वो आपका footer के अंदर है क्योंकि हम लोगों ने append यूज़ किया अगर मैं चाहता हूँ कि इनने यह element बाहर में आए तो कैसे करूँगा त तो मैं simple पहले तो footer के लिए अलग element बना देता हूँ const footer और इस चीज को मैं यहाँ पर place कर देता हूँ ठीक है और यहाँ पर लिखते है footer ठीक है अभी भी exact same तरीके से ही काम कर रहा है और अब मैं क्या करता हूँ इस footer को जो भी यह element है आपका heading उसको ऊपर में डालता ठीक है footer के बाहर तो इसके लिए लिखेंगे footer.before और before में heading लिखेंगे तो अब क्या होगा यह आपका footer के बाहर आ गया होगा देखिए अगर मैं F12 दबाओं और यहाँ पे simple इसको select करूँ तो आप देखो यह जो footer के बाहर आ गया है इसको before करने से अगर मैं इसको after होगा तो इसके बाद आ जाएगा देखिए बाद आगया footer का तो after करने से यह होता है अब देखते हैं कि replace method कैसे work करता है अगर मुझे किसे element को replace करना है तो कैसे करूँगा footer.replace child ठीक है तो मुझे child को यहाँ पे replace करना है तो यह जो child आप देख रहे हों यह text इसको मुझे replace करना है newer text है तो मैं लिखूँ का const new footer text ठीक है और यहाँ पे मैं लिखूँगा this is new text ठीक है और यहाँ पे simple मैं लिख देऊंगा new footer text तो यहां पे कुछ भी नहीं हो रहा है तो मैं लिखना रिप्लेश विद्ध होगा अब ठीक है देखिए रिप्लेश विद्ध किया मैंने तो यहां पे यह क्या हो गया है रिप्लेश हो गया तो अगर आपको दो चाइल से रिप्लेश करना है तो अब आप रिप्लेश चाइल बैठूंगा ना तो काफी समय लग जाएगा तो ठीक है तो आपको खुछ से भी कुछ-कुछ चीजे सीखने हैं क्योंकि मैं आपको बेसिक जो जादा यूज होने वाले चीजे हैं वो मैं आपको दिखा देता हूं ताकि आपको कुछ आइडिया लग जाए लेकिन आपको जा जो reference link होगा ना वो मैं आपको description में दे दूँगा तो आप जाके वहां से बढ़िया तरीके से समझ देना क्योंकि यहां पर अच्छे तरीके से आपको example से सब कुछ दिये गए हैं ठीक है तो मैं आपको चोटे-चोटे चीज पॉइंट यहां पर समझा रहा हूं तो अब द tag name और यहां पर simple लिखेंगे tag का नाम nav और elements select कर लेंगे 0 और यहां पर लिखेंगे remove जैसे ही मैंने remove लिखा तो आपने देखा ना यहां पर remove हो गया ठीक है अब देखते है elements के उपर से हम लोग class यह सब कैसे remove कर सकते हैं ठीक है तो example के लिए यह जो list आप देख रहना इसके उपर में एक class में मैं बनाता हूँ ठीक है और इसमें मैं लिखता हूँ class और लिखता हूँ active ठीक है तो मैं क्या करता हूँ इस पर styling भी थोड़ा बहुत apply कर देता हूँ ताकि better लगे तो यहां लिखेंगे style और यहां पर class select कर लेंगे कौन सा था active ठीक है dot active और इसका font weight जो देता हूँ ठीक है इतना करने के बाद अब यहां कुछ हुआ यह बोल्ड हो गया तो अब मैं क्या करूंगा इसको मुझे remove करना है ठीक है तो पहले मैं जितने भी list element है सबको यहां से मालिजे select कर लेता हूँ ठीक है तो यहां पर मैं select करता हूँ तो मैं लिखता हूँ const list items और यहां पर मैं simple लिखूंगा get elements get element नहीं होगा document होगा document.get elements by tag name और tag में list डाल देंगे ठीक है तो यह होगे li ठीक है तो इतने भी list होगे वो मुझे यहां पर मिल जाएंगे तो मैं इसको console lock कर देता हूँ ता कि आपको इसका output दिख जाए तो list items यहां मैं लिख दूँगा ठीक है तो यहां देखे collection of आ गया तो अब मुझे क्या करना है first वाले list जो यह वाला है इसको select करके इसमें से remove करना है class name को ठीक है तो मैं लिखूंगा list items dot और first वाले को select करेंगे तो zeroth index पर है वो और इसमें मैं simple remove कर देंगा तो पुरा element ही remove हो जाए element remove नहीं करना सिर्फ class class list dot remove तो यहां पे remove नहीं हुआ तो इसका कारण यह है कि मुझे यहां पे class का नाम देना होगा कि कौन सा class remove करना है क्योंकि यहां पे काफी सारे class है अगर मैं अगर class list को console log करूँ ठीक है log नहीं यहां से console dot log और इसके अंदर यह मान लिजे मैं डाल देता हूँ ठीक है तो यहां पे देखिए class list आगे active अभी फिलाल एक ही class list है तो अगर मैं यहां पे दो तीन और add कर देता हूँ उसमें मान लिजे डेमो तो यहां पे दो classes आ गए देखिए आ गया ना तो इस वज़े से हमें बताना पड़ता है कि कौन सा class हमें remove करना है तो यहां पे मैं लिखता हूँ remove और मुझे remove क तो जैसे ही मैंने apply किया तो देखो यहां पे जो भी class था वो remove हो गया और styling भी यहां से हट गया ठीक है तो अगर मैं इसको वापस से add करना चाहूँ तो वह भी कर सकते हैं तो इस बार मैं add करता हूँ list इसी को उठा लेते हैं तो मैंनत कौन करेगा इस बार मैं add कर देता हू class को ठीक है और यहां simple लिखेंगे add तो add करने से वो आपस आ गया और आप चाहे तो class list को यहां पे toggle भी कर सकते हूँ toggle मतलब कभी हटाना कभी लगाना वैसा कुछ तो अगर मैं यह same syntax यूज़ करूँ जैसे कि यह है यहां से मैं पुरा copy करता हूँ और यहां पे मैं लिखू toggle टॉगल active ठीक है तो अब भी देखें यह पहले से अगर मौझूद है तो उसको क्या करेगा यह toggle हटा दिया और अगर मौझूद नहीं है तो अगर मैं fit से करूँ तो वो ला देगा देगा तो जैसा होगा एक बार लाएगा एक बार हटाएगा तो एक बार toggle कर रहा है समझ में आ गया होगा कि कैसे work करता है तो यह basic आपके class को remove और हटाने के methods लास्ट में एक चीज और देख लेते हैं जो कि है आपका inner HTML और outer HTML तो अगर आपको बहुत सारा HTML का code एक साथ किसी element में डालना है तो आप कैसे करोगे तो मैं क्या करता हूँ यहाँ पे code बना लेता हूँ मेनी HTML code ठीक है तो इसमें मैं क्या करता हूँ बहुत लंबा यहाँ पे HTML का code डाल देता हूँ तो अभी के लिए मैं यह पूरा यहाँ से nav उठाता हूँ और यहाँ पे डाल देता हूँ ठीक है तो इस बार मुझे कहां पे इसे डालना है तो मैं क्या करूँगा element select करूँगा इस बार element select करते हैं फूटर को ठीक है तो यह आपका फूटर आ जाएगा फूटर आ गया और इसके उपर मैं simple inner html मैं अगर यह equal to करके डाल दूँ तो यह वाला जो text है वो उसमें मतलब html उसमें चला जाएगा ठीक है तो अब output देखते हैं तो देखें यहाँ पे आगे इस जगह पे देखें add हो चुका है तो इस तरीके से आप लोग html add कर सकते हैं अगर अगर आपको text add करना था तो inner text कर सकते थे inner text और यहाँ पे आप text में provide करा सकते हैं तो यह html अब देखें as a text यहाँ पे treat हो रहा है ठीक है तो यह ऐसा कुछ काम करता है तो मैं यहाँ पे ठीक कर दो तो inner inner html और चाहे तो आप outer html में भी add कर सकते हैं तो इन दोनों को मैं comment कर देता हूं और इस बार इसे outer में करेंगे ठीक है outer तो अब यह होगा इसके बाहर में add हो जाएगा ठीक है तो इस तरीके से आपका inner और outer html वग करता है ठीक है तो basic जितने भी यह जो कि perform किये जा सकते थे ने सारे मैंने आपको यहाँ पे बता दिये हैं लग बग लेकिन अभी भी कुछ-कुछ ऐसे होंगे जो काफी rarely use होते हैं लेकिन आपको useful हो सकते हैं तो आप क्या करो mdm का docs check करो ठीक है तो event होते क्या तो माली जी कोई user क्या करता है किसी button पे click करता और something change होता जैसे कि अगर मैं share button पे यहाँ पे click कर रहा हूँ तो यहाँ पे कुछ changes आ रहा है इसके बाद यहाँ पे इस event पे यह क्या खुला यह इदर से sidebar आया तो इसी चीज़ को हम लोग बोल सकते हैं event तो कुछी भी प्रेस हुआ button या फिक कोई task perform हुआ कैसे कोई form submit हु code में मैं क्या करूँगा यहाँ पे एक button add करूँगा तो इस h1 को मैं अभी फिलाल के लिए यहां से comment कर देता हूँ पुटर भी comment कर देता हूँ और यहाँ पे एक button मैं बनाता हूँ ठीक है button बटन और इसमें लिखते है color change ठीक है और इतना करने के बाद अब आप देखना क्या होता है तो यहाँ पे button आ गया तो अभी क्या हो रहा है इस button पे click करने के बाद यहाँ पे कुछ भी यहाँ पे नहीं हो रहा है तो इसको कैसे fix करेंगे पहले तो मैं इस code को भी अटा देता हूँ इसकी जरुवत नहीं है तो इसको भी comment करते हैं तो मुझे क्या करना है कि इस button पे click होने के बाद यहाँ पे कुछ print हो तो उसके लिए क्या करेंगे इस button पे जाएंगे और यहाँ पे हम लोग event लगा सकते हैं तो इस button पे गए और यहाँ पे simple आपको type करना है on तो on आप जैसे लिखो गए तो यह जो देख रहे हो ना events आ गए जैसे on लिखा मैंने तो यह सब चीज़े आप देख रहे हैं यह सब चीज़े आपका events है तो event क्या क्या हो सकते हैं जैसे कि कोई button पे click किया या फिर button को drag किया इधर उधर हिला या फिर input किया यह सब चीज़े अलग-अलग elements के उपर अलग-अलग तरीके से काम करती है ठीक है तो वह सब हम लोग देखने वाले तो simple अभी on click देख लेते हैं जो की सबसे basic है तो इन चीज़े को रटने की जरूत नहीं है जैसे जैसे आपको जो जरूत पड़ेगा आप Google करना सर्च करना और apply कर देना तो फिलाल हमें क्लिक इवेंट की जरूत है तो हम लोग click perform करेंगे और click पर एक मैं function call करना चाहता हूं और इस function का नाम मैं रखूंगा alert me ठीक है alert me function का नाम है ठीक है और अब देखते हैं इस function को मैं नीचे बनाता हूं यहाँ पर ठीक है और इसका मैं लिखूंगा यह simple function alert me ठीक है यह बन गया है और simple जो alert वाला जो मिलता है ना function उसको अंदर मैं क्या करूँगा यहाँ पर message टाइप कर दूँगा you are doing wrong ठीक है बस यह मैं message चाहता हूं तो आप देखिए इस button पर जैसे मैं click करूँगा तो यहाँ पर आ रहा है you are doing wrong ठीक है you are doing wrong तो यह alert यहाँ पर trigger हो रहा है तो basically यह जो button आप देख रहे हो ना इस पर on click method पर क्या हो रहा है यह वाला जो function है वो trigger हो रहा है तो यह एक तरीका और इसका एक और तरीका है जो कि हम लोग use कर सकते है वो है event listener का use करके ठीक है तो यहाँ पर मैं कहा करता हूँ लिखता हूँ add event listener तो यह जो add event listener का आप काम करेगा जब आप किसी element को select करोगे तब काम करेगा ऐसे directly आप करना चाहोगे तो यह काम नहीं करेगा तो इसके लिए मैं कहा करता हूँ button element को एक ID दे देता हूँ ठीक है तो इसका नाम लिखते है id और इसमें लिखते है change color ठीक है इसका ये id है और इसको change color id ये सही नहीं change btn लगते है ठीक है ये id ठीक है तो अब इस id से इस button को हम लोग select कर लेते हैं और इस code को अभी फिलाल के लिए मैं हटा देता हूँ ठीक है और यहाँ पर मैं लिखता हूँ element ठीक है और इस पर मैं करता हूँ document.get element by id और यहाँ पर बटन को select कर लेते हैं ठीक है तो यह क्या करेगा एक button select करके दे देगा अब मैं क्या करता हूँ एक function इस पर add करना चाहता हूँ ठीक है तो change button element और इसमें मिलता है add event listener ठीक है और यहाँ पर आपको function मिलेगा तो function के अंदर function आपको यहाँ पर pass करना हो जैसे कि map method था for each loop था उसके अंदर आपने callback function लिया था ना तो वैसा ही यहाँ पर भी callback function आपको use करना है ठीक है ऐसा कुछ और callback function के अंदर आपको उससे पहले event pass करना है कौन इवेंट है तो मैं पहले pass करूँगा click event है ना click और मैं क्या करता हूँ इसका copy बना लेता हूँ ताकि reference आपके पास रहा जाए और इसमें से यह click हटा देता हूँ ठीक है तो अभी आप देखो इस click पे वापस से कुछ भी नहीं होने लगा तो मैं क्या करना चाहता हूँ सेम चीज इसमें भी perform करना चाहता हूँ तो बस यह जो alert वाला चीज है अब मैं यहाँ पर डाल देता हूँ ठीक है अब try करते हैं देखिए same हो रहा है तो पिछले case में क्या था कि हमें जा जाके यहाँ पर apply करना पड़ा था और HTML के अंदर code को change करना पड़ा था लेकिन वो जो तरीका था वो काफी आसान था आपने देखा और इस तरीके में आपको जाके करना पड़ रहा है ठीक है और यह जो function देख रहे हैं अंदर वाला इसमें आपको event मिलता है अगर मैं event लेक हूँ यहाँ पर event और इसको log करते हैं कि इसमें क्या है तो यहाँ लिखते है console.log और event अब इसको देखते हैं क्या है तो event में काफी सारे चीज़े जिसके pointer का location कहा है bubbles, button बहुत सारे चीज़े यहाँ पर देखिए screen का width, height, सब कुछ यहाँ पर event के अंदर है ठीक है तो event की ज़रूत पड़ती है जैसे जैसे आप इसका use कर सकते हैं तो basically अगर आपको input में से element मतलब value निकालना है तब आप events का use कर सकते हो तो मैं क्या करता हूँ एक color changing वाला यहाँ पर example जो मैंने यहाँ पर लिख रखा है इसको apply करता हूँ ठीक है तो एक function है random number generate करने का इससे मैं यहाँ पर paste करता हूँ और simple यहाँ पर हम लोग styling भी कर सकते हैं body का तो simple यह code यहाँ पर डाल दूँगा तो अब देखना यहाँ पर होगा random number मतलब color generate होगा ठीक है इसके event पर तो यहाँ पर और भी event से आपको explore करना तो basic वाला event listener मैंने आपको बता दिया कि कैसे करना है अब एक चीज basic detail जो कि मैं आपको बताना चाहता हूँ जैसे कि यह anonymous function आप यहाँ लिख रहा होना इसको आप अलग से कहीं और भी लिख सकते हैं ज़रूरी नहीं कि उसके अंदर ही लिखें तो यहाँ पर लिखने हैं for changing function मनाते है function for changing colors ठीक है और इसमें simple इसको replace कर देते हैं यहाँ पर तो यह arrow function था तो इसको मैं ठीक कर दूँ अब यहाँ पर इससे डाल देते हैं तो यह इस तरीके से भी काम करेगा तो अगर मैं फिर से करूँ देखे काम कर रहा है तो इस तरीके में क्या होता है कि आपको यहाँ का reference मिला रहता है तो अगर आप इसमें remove event listener करोगे तो यह remove हो जाएगा लेकिन पिछले वाले case में वो remove नहीं होता है तो अगर मैं change button remove event listener यह है और इसके argument में मैं क्या करूँगा same इसे ही pass कर दूँगा parameters में तो अब देखो क्या होता है तो यह remove हो गया ठीक है लेकिन first case में नहीं होता अगर मैं इसको दोनों comment करता हूँ ठीक है तो आप क्या ही reference देते हैं अगर मैं pieces को create करता हूँ ताकि आपको दिखा दूँ जो first case था उसमें remove नहीं होता है इसी को रखते हैं अब इस code को यह function को यहाँ से उठाते हैं और यहाँ डालते हैं और इसको यहाँ डालते हैं और लिखते हैं remove तो आप देखना यह remove नहीं होगा देखे नहीं नहीं हो रहा क्योंकि यह जो anonymous function है वो आपका memory में अलग अलग जगा पे store होता यह कहीं और store हगा यह कहीं और store हगा लेगिन पिछले case में क्या था कि यह जो function ने memory में एक जगा पे store था और हम लोगों ने क्या क्या इसको जाके दोनों को एक साथ remove और delete कर दिया ठीक है त past में एक चीज मैं आपको बता देता हूँ कि जैसे कि आपको यह जो event मिल रहा है अगर आप चाहते हो कि button का आपको reference मिल जाए जैसे कि इस case में था ठीक है अगर मैं यहाँ पे लूँ और button का reference चाहिए तो उसके लिए क्या करेंगे तो मैं वापस से this code को comment करता हूँ और this code क को on करता हूँ ठीक है तो यहाँ पे अगर आप this past करोगे this ठीक है तो यहाँ पे आपका button का reference मिल जाएगा ठीक है तो यहाँ पे मैं देता हूँ e और log करता हूँ ठीक है log e तो आपको देखना यहाँ पे क्या मिलता है यहाँ पे फिलाल दो button है तो e में यहाँ पे कुछ भी नहीं आया लेकिन यहाँ पे देखो reference यहाँ पे print होके आ गया निए same button आ गया तो इस button के उपर से अगर आपको id चाहिए होता तो आप निकाल सक करते थे हो ठीक है तो अगर मैं लिखो e.id तो id कैसे लेते हैं elements के उपर से तो e.attribute get attribute करते हैं ठीक है get attribute और यहाँ पे simple id लिखते हैं ठीक है अब फिर से click करते हैं तो देखिए id मुझे निकलके यहाँ पे आ गया ठीक है तो इस तरीके से disk का यहाँ पे function काम करता है तो guys मैं आपको दो question provide करा रहा हूँ जो कि आपको dom के लिए solve करने है ठीक है तो आपको क्या करना है मेरा github का account कोलना है और मैं यह link भेज दूँगा आपको description में आप simple उसे open करना और यहाँ पे सबसे पहले आपको github का page देखेगा तो आप दे से क्या होगा कि यह जो page है ना वह आपका convert हो जाएगा लेकिन यह convert इसलिए नहीं हो रहा क्यूंकि मैंने यहाँ पे sign-in ने किया तो सबसे पहले आपको github का account बनाना है और यहाँ पे sign-in करना है तो यहाँ पे मेरा username already sign-in है यहाँ पे दिख रहा है तो आपको क्या करना है simple इस repo में जाना है और सबसे पहले तो एक start देना है start देने से help होती है आप बस start दे तो मुझे बहुत अच्छा लगता है ठीक है उसके बाद आपको keyboard में dot दबाना है इस बार मैं login हो तो यहाँ पे मेरा यहाँ पे vs code इस github के profile में खुल जाएगा देखिए खुल रहा है न तो थोड़ा सा wait करना पड़ सकता है उसके बाद आप क्या करो यहाँ से आप projects को उठा सकते है जो अभी मैं यहाँ पे questions दूँगा आपको यहाँ पे मिल जाएंगे तो अभी आपको यह questions यहाँ पे नहीं देख रहे हैं क्योंकि इसको मुझे push करना होगा ठीक है तो मैं questions को भेज देता हूँ आपके questions added तो यह सारे questions अब यहाँ पे add हो जाएंगे तो मैं इसको refresh एक बार करता हूँ तो अब यहाँ पे देखे questions आ गए ठीक है तो first question में आपको करने क्या है तो उसके बारे में थोड़ा सा देख लेते हैं ठीक है तो इसको मैं थोड़ा minimize कर दूँ तो first में आपको करना simple यह जो URL है उसको javascript के through इसको change करके इस URL में डालना है basically httpdosumcoding.com लिखा हुआ आना चा दूसरे question में आपको क्या करना है वो मैं बता देता हूँ तो control भी दबाते हैं और यहाँ पे देखिए यह तो इसके अंदर आपको क्या करना है कि on off का feature एड़ करना है ठीक है on off का feature वो क्या है तो मैं इसको अगर run करूँ तो अभी यह run हो गया इसको नहीं करना था यह वाल है तो मतलब दुबारा से कोई click करें तो on दिखाए ठीक है तो यहाँ पर मैंने CSS उसके लिए add कर रहा है बस आपको इस classes को toggle करना है कैसे करोगे वो मैं आप पे छोड़ता हूँ ठीक तो यह दोनों question आपको solve करना है और यह जो question अगर आप solve कर लेते हो उसके बाद आप क्या कर सकते हो जावास्किप का जो मेरा playlist है जहां पर मैंने आपको practice problem solve करवा है ना उसमें से आपको इस question जाके solve कर सकते है ठीक है तो basically आपको यह playlist को access करना है और expense tracker app यह वाला जो है ना इसको बनाना इसमें आपका जो भी dom manipulation का जो भी जानकारी आपको सही से मिल जाएगा आप इसमें practice करना आपको सब कुस समझ में आ जाएगा ठीक है और आप side by side practice करना best रहेगा तो चलिए अब मैं इन दोनों problem का फटा फट से आपको solution बताता हूँ अ तो solution के लिए मैं क्या करता हूँ इसको copy करता हूँ और paste और इसको rename कर देते हैं solution में solution और यहाँ पे index 1 है ना इस google.com के जगा पे यह URL को डालना है ठीक है तो इसके लिए मैं script tag ले लेता हूँ script और इसके अंदर मुझे सबसे पहले तो यह जो element है इसको select करना है ठीक है तो most selected anchor ठीक है तो इसको select करने के लिए कौन साइलिस्ट है पहला यह tag ही ना direct हम लोग select कर सकते हैं document.get element by tag name तो यहाँ पे मुझे आ जाएगा उसके बाद एक ही tag है तो मैं इसका first को select कर लेता हूँ तो यहाँ पे हमारा जो tag है वो select हो गया होगा तो मैं इसको console lock करके आपको दिखा देता हूँ तो आपको अच्छे तरीके से समझ में आ जाएगा ठीक है तो f12 लबाते हैं तो यहाँ देखी tag select हो गया अब क्या करना है इसका जो url है उससे modify करना है तो यहाँ पे मैं करूंगा selected anchor जो है उसको पकड़ूंगा और इसमें मिलता है सेट अट्रिब्यूट ही होगा ठीक है सेट अट्रिब्यूट और इसके अंदर आपका अट्रिब्यूट का नाम तो वह है href और यहाँ पे जो वैल्यू है मुझे यह पास करने है ठीक है तो यह string होगा तो अब देखते हैं output में क्या है तो यहाँ पे देखिए जो attribute है हमारा यहाँ पे change हो गया देखिए हो गया ना पूरी तरीके से लेकिन अंदर का जो inner text है वो तो बचा ही वाया तो उसको भी change कर ही देखते हैं उसको क्यों छोड़ा जाए ठीक है तो inner text इसको मैं कर देता हूँ do some coding ठीक है तो देखिए यह completely change हो गया तो अगर मैं इस पे click करूँगा तो यहाँ पर यह website खुल जाएगा जहाँ पर दिखाएगा coming soon ठीक है तो फटा फट से यहाँ पर script tag add करेंगे script और पहले तो यह button को select करेंगे ठीक है तो button पर मैं एक id देता हूँ id btn ठीक है btn नहीं देता है direct और इसको select कर लेते हैं यहाँ पर तो यहाँ पर लिखेंगे const btn element और यहाँ पर लिखेंगे document.getElementById और यहाँ पर लिखेंगे btn तो यहाँ पर button select हो जाएगा तो button के उपर मैं क्या करूँगा एक function मना होगा लिखेंगा toggle यहाँ पर लिखते हैं function toggle button ठीक है toggle button तो इसको space देना होगा toggle button में simple क्या करेंगे यहाँ पर check करेंगे if btn element dot class list dot on equal equal to on अगर यह case रहेगा तो उस case में मैं क्या करना चाहूंगा off करना चाहूंगा तो यहाँ पर मैं simple करेंगा btn dot class list dot add करते हैं ठीक है add यहाँ पर simple toggle मिलता है ना toggle और toggle के अंदर मैं token देता हूं कि इससे toggle कराना है तो simple यहाँ पर मैं यहाँ पर remove add करना ना एक ही class पर तो dependent है नहीं तो इस वज़े से मुझे यहाँ पर remove करना होगा remove on और add करना होगा off ठीक है और इसके just else में डाल देते हैं इसका just ulta तो इसको मैं उठाऊंगा और यहाँ पर off और यहाँ पर on ठीक है और इस event को मैं add कर दूँगा ठीक है तो यहाँ पर लिखें btn element.add event listener और यहाँ पर event क्या है click click और click पे मुझे यह toggle button करना है ठीक है तो function हम ऐसा camel case में लिखना चाहिए तो ती छोटा कर देते हैं toggle और spelling भी रॉंग ही है उसको भी ठीक कर लेते हैं अब ठीक है अब try करते हैं तो यहाँ पर कुछ हो रहा है क्या नहीं हो रहा है पहले check कर लेते हैं कि यह click भी हो रहा है कि नहीं तो यहाँ पर simple log कर लेते हैं log click ठीक है f12 दबाते हैं और check करते हैं कि यह click हो रहा है क्या हाँ click तो वह कर रहा है लेकिन यह toggle नहीं हो रहा है तो यहां पर मैंने गलत ले लिया है ठीक है इस वज़े से हो रहा है btn नहीं होगा btn element है अब try करते है तो अभी भी नहीं हो रहा है तो दिक्कत कहां पर है यहां पर logic तो वह करना चाहिए था class list class list यहां पर spelling mistake है अब try करते है तो अब यह काम कर रहा है लेकिन इस बार बोल रहा है कि on undefined है यहां नहीं है तो पहले चेक कर लेते हैं कि यहां पर class list फैस्च हो रहा है कि नहीं इसको मैं कभी फिलाल comment करता हूँ और देखते हैं कि गड़बड कहां पर है ठीक है तो console.log यह ठीक है तो class list आ भी रहा है कि नहीं तो class list में undefined आ रहा है तो L बढ़ा करते हैं अब try करें हाँ तो L बढ़ा ही होगा तो यहां पर देखिए on आ रहा है ठीक है और इसको अगर मैं select करो on तो यह undefined तो यहां पर मैं as object को जैसे नहीं होता है की treat कर रहा था तो यहां पर मुझे पता चलिए कि गड़बड क्या है simple मैं यहां पर इसका index यानि first मैं करता हूँ अब try करते हैं अभी भी वह यह आ रहा है कि not तो फिर से मैं इसका class list इंप्रूब कर दूँ क्योंकि L बढ़ा ही होता है अब try करते हैं अब finally इतनी मेहनत के बाद काम किया लेकिन यह सी दुबारा से on क्यों नहीं हो रहा है off तो हो गया तो यहां पर logic क्या है दूसरे condition में the move off एक बार चेक कर लेते हैं one आ गया class one यहां typo था अब देखते हैं अब यह सही काम कर रहा है क्या बोले छोटा छोटा सा mistake होते रहता है ठीक है तो अभी यहां पर text change नहीं हो रहा है text को भी change करना होगा तो text कैसे change किया जाए तो इसके लिए simple btn.inner inner html में हम लोग simple यहां पर लिख देंगे off और यहां पर लिख देंगे on तो अब try करते हैं off on off on off on off on तो इस तरीके से हमारा यह problem भी solve हो गया तो hope से आपको यह video dom manipulation का एकदम बढ़िया से समझ में आ गया होगा और जितना भी basic था मैंने सब आपके साथ अच्छे से cover कर दिया अब आपके उपर depend है कि आप कितना practice करते हो और कितना grab करते होगे जब तक practice नहीं करोगे आप कितना भी चाहो दूसरों से नहीं सीख पाओगे पहले अपना खुद से practice करो और जितना हो सके आप नए ने प्रोजेक्ट बना चोटे चोटे प्रोजेक्ट बना तो आप जावास्किप्ट से अच्छे तरीके से familiar हो जाओगे और इसी तरह के और भी content देखने के लिए चैनल को जोड़ से बने रहे और चैनल को भी subscribe करके रखिए मैं मिल आपसे नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए बबाए